Welcome guys, welcome seven day challenge of Python में आपका हार्दिक स्वागत है और आज चल रहा है डे थ्री जिसके अंदर हम सीखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट थिंग्स। डे वन के अंदर हमने कवर किया था कि coding फियर को कैसे रिमूव कर सकते हैं, उसी के ऊपर हमारा डिस्कशन। और अगर आप एक मैनुअल टेस्टर हो, फ्रेशर हो या फिर नॉन आईटी से हो या फिर डेवलपर में हो, आप चाहते हो कि यार मुझे ऑटोमेशन में जाना है या फिर मुझे डेवलपमेंट में जाना है, वहाँ पे मुझे Python सीखनी है और मुझे coding से बहुत ज़्यादा डर लगता है, तो ये सीरीज एग्जैक्टली उसी के अंदर है जिसके अंदर हम बेसिकली coding के अंदर जंप करते हैं और देखते हैं कि कितनी मुश्किल है वो, राइट। उसके बेस पे हम डिसाइड करेंगे कि येस हमें आगे जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, राइट। तो सेवन डे चैलेंज मैं सबको रिकमेंड करूंगा, हाईली रिकमेंड करूंगा, सबको लेना चाहिए, जिसके अंदर आप सीखोगे कि कैसे ईजिली आप मैनुअल से ऑटोमेशन स्विच कर सकते हो जब आप एक Python और एक ईजी programming language को चूज करते हो, ठीक है। तो पहली वीडियो के अंदर डे वन के अंदर हमने चूज किया था कि हमने एक ईजी लैंग्वेज जो कि Python के अंदर जाना है, जिसके अंदर हमने नॉर्मल आईडीई जो बेसिकली जो चूज करना है पाईचार्म, उसको हमने चूज किया। फिर हमने डे टू के अंदर वेरिएबल्स और डेटा टाइप्स के बारे में डिस्कशन किया। आज हम बात करेंगे इनके बारे में अच्छे से और हम कुछ ऑपरेटर्स के बारे में भी बात करेंगे डे थ्री के अंदर जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी अडू कि क्या बात होने वाली है, राइट। सबसे पहले बात करते हैं कि स्ट्रिंग्स के अंदर स्ट्रिंग्स क्या है और स्ट्रिंग्स के अंदर कैसे बात करेंगे, राइट, ठीक है। स्ट्रिंग्स के अंदर काम कैसे करेंगे। स्ट्रिंग बेसिकली क्या होती है, बंच ऑफ करेक्टर्स होते हैं। मतलब सबसे पहले आपने अगर करेक्टर्स देखे होंगे तो जनरली करेक्टर क्या होता है, जैसे ए, बी और सी, ये सिंपल करेक्टर्स होते हैं, जैसे कि एक वन करेक्टर है। लेकिन अगर इन करेक्टर्स को आप चिपका दो तो जैसे कि अगर मैं प्रमोद बना दूं, प्रमोद एक स्ट्रिंग बन चुका है, राइट। तो वही चीज़ के बारे में स्ट्रिंग जो होता है वो बंच ऑफ करेक्टर्स होता है, जो जिसके बारे में हमने पहले भी डिस्कशन किया था, कल भी डिस्कशन किया था कि ये एक बंच ऑफ करेक्टर्स होता है। इसको एक्सेस करने के लिए इंडेक्स बेस होता है, जिसके अंदर स्क्वायर ब्रैकेट, यहाँ से डिस्कशन ये होता है कि ये जीरो पे होगा, ये वन पे होगा, ये टू पे, ये थ्री पे, ये फोर पे और ये फाइव पे, मतलब टोटल लेंथ माइनस वन तक ये जाता है उसके बेस पे, ठीक है। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि स्ट्रिंग्स के बहुत सारे फंक्शन भी होते हैं। अब हम थोड़ा सा डे, जब मैं यहाँ पे फटाफट मैं डे थ्री का एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ, Python पैकेज हम बनाएंगे, ठीक है। Python पैकेज बेसिकली कुछ नहीं होता, एक तरह से आप एक फोल्डर ही स्ट्रक्चर ही मान लो, जिसके अंदर हम लैब में बात करने वाले हैं। लैब है हमारी जीरो फिफ्टीन, ठीक है, <clears throat> लैब फिफ्टीन, ठीक है, इसके अंदर बात करने वाले हैं अब हम, राइट। तो बहुत सारे फंक्शंस हैं स्ट्रिंग के जिसको हम अच्छे से सीख सकते हैं। यहाँ पे मैंने प्रॉपरली ऐड कर दिया है कि स्ट्रिंग्स के बारे में कौन-कौन से फंक्शंस आप यूज़ कर सकते हो। अगर आप स्ट्रिंग लेते हो हेलो वर्ल्ड और उसको कैपिटलाइज करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। अब इसमें क्या होगा, अगर आप इस प्रोग्राम को रन करोगे तो आप देखोगे कि हेलो वर्ल्ड में कैपिटलाइज्ड हो गए, फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटलाइज्ड हो गए ऑटोमेटिकली, अगर आप इसको अच्छे से देखोगे, राइट। तो ये एक बहुत अमेजिंग फंक्शन है। डायरेक्टली Python के अंदर आपको बहुत सारे फंक्शन मिल जाएंगे। आप केस फोल्ड भी कर सकते हो। केस फोल्ड का मतलब है कि अगर आप इसको रन करोगे, राइट, तो आप देखोगे कि क्या हो रहा है। देखो इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर सारे लोअर केस में कन्वर्ट हो गए। बहुत सारे फंक्शन होते हैं हमारे पास, ठीक है। इसके अंदर हम काउंट कर सकते हैं कि कितने ओ हैं। अगर हम काउंट करना चाहते हैं, एक programming क्वेश्चन आ गया कि कितने क्वेश्चंस हमारे बेसिकली हैं, कितने हमारे ओ हैं इसके अंदर, तो हमारे काउंट में एक नंबर हमें इंटीजर मिल जाएगा कि दो हैं, हेलो वर्ल्ड के अंदर दो बेसिकली अलाउड हैं, राइट। और बहुत सारे फंक्शन है स्ट्रिंग के अंदर जो आपको मिल जाएंगे। आप किसी का इंडेक्स भी ढूंढ सकते हो कि हेलो वर्ल्ड में हेलो वर्ल्ड अगर हम डालें तो इसके अंदर वर्ड कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो ये आपको प्रॉपरली बता देगा कि सिक्स्थ पे हो रहा है। Zero one two three four five और सिक्स, सिक्स स्पेस को भी सिक्स किया कर रहा है, कैलकुलेट करता है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद इस डेसिमल, इस डिजिट, आइडेंटिफायर, बहुत सारे डिफरेंट फंक्शंस हैं जो कि बहुत सारे हैं जिसको हम सीख सकते हैं। लोअर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं, अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो भी हम चाहें वो बेसिकली कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारी चॉइसेस है हमारे पास, इसको लोअर केस में हमने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास कब मैंने ऑलमोस्ट लाइक 43 फंक्शंस लिखे हैं जो आप बेसिकली स्ट्रिंग्स के साथ यूज कर सकते हो। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले आपको yes I am in in this challenge लिखना है और ये चीज़ जरूर करनी है और ये चीज़ सारे इनको एक बार प्रैक्टिस करके देखना। ये सारी चीज़ें मैंने आपको अपलोड करके दे दी हैं, तो यहाँ पे आपको एक्सरसाइजेस में मिल जाएंगे। चलो लैब नंबर बात करते हैं, लैब नंबर, लैब नंबर 16 के बारे में, ठीक है। लैब नंबर 16 इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ छोटी सी आती है कि स्ट्रिंग इम्यूटेबल कैसे है, राइट। तो वो बहुत चीज़ आपको समझनी जरूरी है। मतलब क्या है कि अगर मान लो मैंने यहाँ पे एक एस टी आर लिया है, मान लो प्रमोद, राइट, तो ये एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप एस टी आर में जीरो वैल्यू, मतलब आप अगर मैं इसके इंडेक्स वैल्यू की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकता हूँ। अगर मान लो मैं यहाँ पे ए करना चाहूँ तो ये अगर आप देखोगे कि स्ट्रिंग इम्यूटेबल होता है, मतलब एक बार क्रिएट कर दिया तो बार बार उसके वैल्यूज़ को चेंज नहीं किया जा सकता। ये Python में बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये चीज़ not allowed है, ठीक है, ये चीज़ बिल्कुल भी अलाउड नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ से थोड़ी सी कॉन्सेप्ट स्ट्रिंग स्लाइसेस के बारे में पढ़ लेते हैं। स्ट्रिंग स्लाइसेस की स्लाइसिंग क्या होती है? स्लाइसिंग बेसिकली मतलब होता है काटना, राइट। आप कैसे काट सकते हो स्ट्रिंग्स को बेसिकली इस फॉर्म में। मान लो मेरे पास एक स्ट्रिंग है, string S T R is equal to I am learning, learning Python from TheTestingAcademy, ठीक है। तो मैं मान लो मैं टेस्टिंग अकेडमी में बेसिकली सीख रहा हूँ, Python की स्पेलिंग थोड़ी सी रॉन्ग हो गई। अब मैं यहाँ से स्लाइस कर सकता हूँ। स्लाइस मतलब मुझे तोड़ सकता हूँ इसको मैं। अगर मैं तोड़ना चाहूँ my string my S T R, यहाँ से हम देख लेते हैं कि ये पावर सेविंग मोड ऑफ हो, ठीक है। अब मैं यहाँ से बेसिकली तोड़ता हूँ। ये होता है, ये बेसिकली होता है कि कहाँ से जोड़ना है, कहाँ से, फ्रॉम जीरो टू अगर मैं जोड़ता हूँ फोर, तो मतलब मुझे जीरो से लेके फोर करेक्टर्स तक दे देगा ये। तो अब ये क्या करेगा, अगर पहले तो हम इस वाले कोड को कमेंट कर देते हैं क्योंकि ये एक इनवैलिड कोड है। अब आप देखोगे तो ये येस I am तक ले आया है, मतलब ये zero one two three four, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक हमें हम स्टार्ट दे, ये स्टार्टिंग कंसेप्ट होता है, ये एंडिंग होता है, और उसके बाद तीसरा भी होता है कि कितने स्टेप से आगे जाना है। तो स्टेप बाय डिफॉल्ट वन ही होता है अगर आप देखोगे तो। अगर मैं यहाँ से स्टेप टू कर दूंगा तो ये दो दो करेक्टर चला जाएगा। तो दो करेक्टर्स अगर ये जा रहे हैं तो जीरो और टू, बस सीधा सिर्फ आई और ए ही आएंगे। अगर आप देखोगे तो आई और ए ही आएंगे यहाँ पे, जीरो क्योंकि जीरो पे ये आएगा और टू पे ये आएगा। अगर दो करेक्टर्स को हम आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो जनरली हम बाय डिफॉल्ट यूज़ नहीं करते हैं स्टेप काउंट को। इसका सिग्नेचर यही होता है। अगर आप देखोगे तो स्क्वायर ब्रैकेट, यहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ से एंड करना है और कितने स्टेप लेने हैं, मतलब एक स्टेप लेना है, दो स्टेप लेने हैं, तीन स्टेप लेने हैं, कैसे लेने हैं, उस चीज़ को बेस पे ये प्रॉपरली डिसाइड होता है। तो यहाँ से आप बहुत सारे फंक्शंस को यूज़ कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। अगर आप यहाँ से चाहो तो स्ट्रिंग के कुछ भी निकाल सकते हो, मगर आप चाहो कि माई एस टी आर स्ट्रिंग मुझे चाहिए आठवें से length length of S T R तक, माई एस टी आर तक, ठीक है। तो आठवें से मुझे पूरा दे, तो ये मुझे आठवें के बाद से सारे करेक्टर्स दे देगा, ठीक है। अगर यहाँ से इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट जो मुझे बहुत पसंद है वो आता है रिवर्स का। आप चाहो तो इसको रिवर्स भी कर सकते हो, मतलब अगर आप स्ट्रिंग मांगते हो कि मेरे को स्ट्रिंग दो, ठीक है, अगर मेरे पास कोई स्ट्रिंग दो, मेरी ये जो माई स्ट्रिंग है ये मुझे चाहिए जीरो, कहीं कहीं से भी स्टार्ट ना हो, कहीं से भी स्टार्ट ना हो, और मुझे माइनस वन उल्टा रिवर्स में चाहिए, तो देखो क्या होगा, आप देखो कि पूरी स्ट्रिंग ही रिवर्स हो गई। सबसे ईजिएस्ट वे है स्ट्रिंग को रिवर्स करने का, मतलब जीरो से शुरू करो, एंड तक जाओ और माइनस वन उल्टा चलो माइनस वन से। अगर आप चाहो तो माइनस टू से भी चल सकता है, अगर माइनस टू स्टेप से चलेगा तो दो दो करेक्टर्स को मिस कर देगा ये। सिंपल वन माइनस वन यूज़ करोगे तो ये पूरी स्ट्रिंग को रिवर्स ही कर देगा यहाँ से। अगर आप देखोगे तो मैं फिर से रन कर देता हूँ इस प्रोग्राम को, आपको यहाँ से समझ में आ जाएगा कि ये क्या कर रहा है। ये क्या कर रहा है, पूरी स्ट्रिंग को शुरू से लेके एंड तक पीछे से माइनस वन से उल्टा आना शुरू कर रहा है। मतलब ये यहाँ, यहाँ से माइनस वन से उल्टा शुरू करेगा, एंड तक जाएगा जहाँ तक आप बोलोगे, क्योंकि आपने कुछ मेंशन ही नहीं किया, तो जीरो से लेके एंड तक मतलब पूरी स्ट्रिंग को पकड़ लेगा ये। अगर आप चाहो तो यहाँ से भी, यहाँ पे भी बता सकते हो कि कहाँ से कहाँ तक इसको जाना है, तो ये उतने करेक्टर्स को पार्ट को ही उठा के ले आएगा, ठीक है, यहाँ से। तो वो चीज़ को हमें यहाँ पे नहीं करना है, हमें तो सीधा रिवर्स ऑफ स्ट्रिंग करना है, जो कि हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन होता है, ठीक है। अब यहाँ से स्ट्रिंग फंक्शंस मैंने आपको बहुत सारे बता दिए कि बहुत सारे स्ट्रिंग फंक्शंस अवेलेबल होते हैं। इसके साथ साथ अब हम थोड़ा सा लिस्ट के बारे में भी बात कर लेते हैं before we go to operators, right. थोड़ा सा हम यहाँ पे बात कर लेते हैं अपने एक और कॉन्सेप्ट के बारे में, लिस्ट के बारे में, ठीक है, कि लिस्ट क्या होती है। लिस्ट हमारा एक अलग से टाइप ऑफ डेटा टाइप है। ये क्या है? लिस्ट मतलब होता है collection of items, collection of items. Simple फंडा, इसमें कुछ भी नहीं है। ये कंसेप्ट इतना ईजी है कि आप पूछो मत। आपकी शॉपिंग लिस्ट होती है, देखो बहुत बार हमारी शॉपिंग लिस्ट होती है कि मुझे क्या क्या लाना है, राइट। मतलब जब भी, क्योंकि जब भी मेरी वाइफ मुझे बोलती थी कुछ लेके आओ, बाहर जा रही हो तो कुछ लेके आओ, तो स्क्वायर ब्रैकेट्स में वो क्या बोलती थी कि आप मिल्क ले आओ, ठीक है, फिर कॉमा सेपरेटेड, फिर वो बोलती थी कि आप थोड़े से ऑरेंजेस भी ले आना, राइट। फिर उसके बाद वो थोड़े टाइम बाद बोलती थी कि आप एक काम करो, थोड़ी बाइक भी ले आना, राइट। बाइक तो नहीं मांगेगी खैर वो <laughs> थोड़ा सा फनी हो गया, एप्पल ले आना, राइट। तो ये हो गई हमारी लिस्ट, राइट। इसको अब आप प्रिंट भी कर सकते हो चाहो तो, तो माई लिस्ट डायरेक्टली ये स्क्वायर ब्रैकेट्स में होती है, देखो ये लिस्ट प्रिंट हो गई। और ये याद रखना कि ये जीरो इंडेक्स पे होती है, मतलब आप इंडेक्स बेस्ड भी एक्सेस कर सकते हो कि जीरो पे आपको क्या मिलेगा, जीरो पे आपको मिल्क मिलेगा, ठीक है। अगर आप देखोगे टू पे क्या मिलेगा, टू पे आपको एप्पल मिल जाएगा। लेकिन आप थ्री एक्सेस करोगे तो आपको एरर आ जाएगा, क्योंकि लिस्ट जो है वो आउट ऑफ इंडेक्स हो जाएगी, क्योंकि ये लिस्ट का जो इंडेक्स होता है वो हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है, हमेशा याद रखना, ठीक है।
अगर आप चाहो तो लेंथ भी आ जाएगी, अगर आप उसको लेंथ करना है तो आपको एल ई एन करके एक फंक्शन आता है डायरेक्टली, इसमें आपको स्क्वायर ब्रैकेट देने की जरूरत नहीं है। अब आप इसको रन करोगे तो वो लेंथ भी बता देगा कि कितनी है, तीन लेंथ है। एरर हमारा फिर भी आ रहा है क्योंकि हमारा थर्ड इंडेक्स हम एक्सेस कर रहे हैं। इसको भी मैं कमिट कर देता हूँ ताकि आप जब चला ट्राई करोगे तो आपको मिल जाएगा। ये रिपोजिटरी गाइस, हम जो भी हम सीख रहे हैं वो सारी रिपोजिटरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, सारा सोर्स कोड और जितने भी डॉक्यूमेंटेशन हम फॉलो कर रहे हैं, जो मैं डॉक्यूमेंटेशन आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ, ये जो हम फॉलो भी कर रहे हैं, ये प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन जो हम फॉलो कर रहे हैं वो भी मैंने अपलोड कर रखा है गिटहब पे, ठीक है, तो आपको वहाँ पे अच्छे से मिल जाएगा। तो list is a collection of items होता है, ठीक है, जिसके अंदर हम बहुत सारे आइटम, डिफरेंट डिफरेंट आइटम भी डाल सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ एक similar type of string string डाल सकते हैं, हम नंबर भी डाल सकते हैं। वन टू थ्री फोर एक, फोर एक अगर आप देखोगे तो ये क्या है, एक स्ट्रिंग है। यहाँ पे क्या है, ये डेसिमल एक फ्लोट है, तो यहाँ पे भी डाल सकते हैं। अब आप लिस्ट ऐसे भी क्रिएट कर सकते हो, स्ट्रिंग से लिस्ट भी क्रिएट कर सकते हो अगर आप चाहो तो। मतलब अगर ये क्या चीज़ है, ये कंसेप्ट क्या चीज़ है प्रमोद, ये बताओ। ये कंसेप्ट बेसिकली ये कहता है कि अगर आप एक क्लास बनाते हैं, फटाफट एक लैब बनाते हैं, लैब जीरो एटीन, ठीक है। इसके अंदर क्या है कि अगर ये जो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग भी तो एक बंच ऑफ कैरेक्टर्स है, राइट। अगर आप उसको लिस्ट में पास करोगे तो ये क्या करेगा, सारे कैरेक्टर्स को तोड़ देगा, सारे कैरेक्टर्स को इसने तोड़ दिया, इवन स्पेस को भी तोड़ दिया अगर आप देखोगे तो। तो अगर आपको स्ट्रिंग से लिस्ट ऑफ कैरेक्टर्स करना है तो आप लिस्ट फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। ये एक कंसेप्ट यहाँ पे बताता है। आप अगर आप किसी चीज़ को डिलीट भी करना चाहते हो तो आप डिलीट भी कर सकते हो। डिलीट का फंक्शन डिलीट होता है, डायरेक्टली आप D I D E L use कर सकते हो। डी ई एल अगर आप यूज़ करोगे तो ये स्ट्रिंग डिलीट भी हो जाएगी, फिर आप यूज़ नहीं कर पाओगे इसको अच्छे से, ठीक है। अब बात करते हैं एस्केप सीक्वेंस की। आपने जरूर देखा होगा कि एस्केप सीक्वेंस जो कि Python स्पेशल कॉम्बिनेशंस होते हैं जिनका एक मीनिंग होता है। मतलब सिंपल भाषा में बोलूँ तो <clears throat> अगर मैं यहाँ से <clears throat> हर एक एस्केप करेक्टर का एक बेसिकली मीनिंग होता है और एक वर्क होता है। अब यहाँ पे एक बार हम बात कर लेते हैं जीरो एटीन, ये एटीन तो ऑलरेडी हो गया, नाइनटीन, ठीक है। अब मतलब क्या है कि जैसे मान लो मैं प्रिंट करना चाहता हूँ, प्रिंट प्रमोद प्रिंट करता हूँ, ठीक है, और उसके बाद मैं प्रमोद दत्ता भी प्रिंट कर देता हूँ, राइट। अगर आप इसको देखोगे, अगर आप इसको देखोगे, इसको प्रिंट करोगे तो दोनों, ये जो है दत्ता जो है न्यू लाइन में आ रहा है, राइट। अगर आप चाहते हो तो एक एक्स्ट्रा लाइन और डालना चाहते हो तो देखोगे अब ये देखो एक एक्स्ट्रा लाइन आ गई। तो स्लैश एन क्या है, हमारा एस्केप करेक्टर है। सिमिलरली आप टैब भी डाल सकते हो बाय यूजिंग टी। देखो तो ये टैब की फॉर्म में आ जाएगा, बट टैब दिख नहीं रहा आपको। बट अगर आप टैब यहाँ पे मैं दत्त, यहाँ पे दत्ता लिख देता हूँ, मान लो इसको दत्ता टू कर देता हूँ, तो अब आपको दिख जाएगा कि ये देखो ये टैब की फॉर्म में आ गया। अगर मैं यहाँ पे एन डालता तो ये क्या करता, ये बेसिकली न्यू लाइन में उसको डाल देता, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे करेक्टर्स होते हैं। बी भी होता है, बी बेसिकली अगर आप देखोगे तो एक करेक्टर डिलीट कर देगा, ये बैक स्पेस, बैक स्पेस की की होती थी ना जो एक करेक्टर डिलीट कर देती थी, तो ये बैक स्पेस का बी होता है। हमारे पास ए भी होता है, अगर आप देखोगे तो उसका मीनिंग मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट सेम ही है, थोड़ा सा स्पेस डाल रहा है ये। तो सारे करेक्टर्स, सारे एस्केप सीक्वेंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जितने भी हम यूज़ कर सकते हैं, वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, जितने भी यूज़ होते हैं। स्लैश हो सकता है, डबल स्लैश हो सकता है, सारे यहाँ पे मैंने प्रॉपरली लिख दिया है, ठीक है। इसके बारे में बूलियंस की, बूलियंस की वैल्यू हमेशा याद रखो ट्रू और फॉल्स ही होती है, दो तरह की वैल्यूज होती है। फिर हमारी जो बात आती है वो आती है सेट्स। सेट्स भी डेटा टाइप ही हैं, ठीक है। सेट क्या है? अनऑर्डर्ड कलेक्शन है यूनिक आइटम्स का, इसमें यूनिक आइटम्स ही होंगे। ये एक इंटरेस्टिंग थिंग है। मतलब अगर मैं यहाँ से दिखाऊं आपको कि इसको हम डिलीट करके यहाँ से डालते हैं, अगर आप देखोगे तो इसमें फोर फोर डुप्लीकेट है, राइट। तो अगर आप इसको स्टोर करोगे इसमें सेट में, अगर आप डायरेक्टली इसको स्टोर करोगे तो आप देखोगे कि अपने आप फोर रिमूव हो जाएगा। और सेट में क्या होता है, सेट में देखो अगर आप देखोगे तो ये डिफरेंट ब्रैकेट्स हैं, स्क्वायर ब्रैकेट्स नहीं है, स्क्वायर ब्रैकेट्स लिस्ट होते हैं, ये स्क्वायर ब्रैकेट्स है। अगर आप देखोगे तो ये सेट में अगर कन्वर्ट करोगे तो राइट, अब इसमें अपने आप ऑटोमेटिकली डुप्लीकेट हट जाएंगे। तो मतलब अगर आपको मन-, कोई प्रोग्रामिंग क्वेश्चन आता है कि आप इस सीरीज के अंदर से डुप्लीकेट हटाओ, तो आप डायरेक्टली इसका यूज़ कर सकते हो, सेट के अंदर उसको डाल दो और ऑटोमेटिकली डुप्लीकेट्स हट जाएंगे सेट के अंदर, ठीक है। और सेट का हम और भी यूज़ करेंगे। अगर आप इसको चेक करोगे, अगर आप चेक करोगे यहाँ पे टाइप फंक्शन का, तो टाइप फंक्शन मैंने बताया था यहाँ पे, अगर आप टाइप फंक्शन का डायरेक्टली चेक करोगे तो ये आपको इंटीजर बोलेगा, लेकिन अगर आप सेट का चेक करोगे तो ये क्या बताता है ये, अगर यहाँ से सेट पास करो, इसको रन करो तो ये बताएगा कि ये सेट क्लास से बिलोंग करता है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बताएगा कि यहाँ पे सेट है। अब प्लीज़ डिफ्रेंशिएट कर लो, ये सेट है और ये लिस्ट है, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। ये लिस्ट है भाई, लिस्ट के ये स्क्वायर ब्रैकेट लिस्ट होती है और लिस्ट के अंदर डुप्लीकेट अलाउड होते हैं, याद रखना भाई, ठीक है। ये लिस्ट है, अब देखो मैंने लिस्ट बना के दी है तो लिस्ट के अंदर डुप्लीकेट आ रहे हैं। और अगर आप टाइप भी चेक करना चाहो, चाहते हो ना लिस्ट का, तो देखो मैं अगर मैं लिस्ट भी चेक करके टाइप भी करके चेक करके करके दिखाऊं तो वो लिस्ट बताएगा, सेट नहीं बताएगा, याद रखना ये चीज़, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यहाँ से। अब बात कर लेते हैं हम लिटरल्स और op-, operators की। लिटरल्स बेसिकली कुछ नहीं होता, लिटरल्स का मतलब होता है कि कौन सी वैल्यू तुम असाइन कर सकते हो यहाँ पे। मतलब जैसे कि हमने अगर वैल्यू असाइन करी है, मान लो, अ, एज इज इक्वल टू टेन, तो कौन कौन सी वैल्यूज, इसको लिटरल कहते हैं, मतलब कौन कौन सी वैल्यूज हम असाइन कर सकते हैं। आप असाइन कर सकते हो इंटीजर्स, फ्लोटिंग पॉइंट भी डाल सकते हो, कैरेक्टर्स भी डाल सकते हो, बूलियन भी डाल सकते हो, स्ट्रिंग भी हो सकता है, नन भी हो सकता है। नन टाइप भी एक इसमें टाइप होता है जिसकी कोई वैल्यू नहीं होती, नन भी हो, ठीक है। बूलियन टाइप हो सकता है, कैरेक्टर्स हो सकते हैं, स्ट्रिंग हो सकता है, इंटीजर हो सकता है, फ्लोटिंग हो सकता है और नन टाइप हो सकता है। बूलियन की वैल्यू हमेशा ट्रू एंड फॉल्स रहेगी, दो ही वैल्यू होती है बूलियन की। अगर मैं आपको सही बताऊं तो यहाँ से अगर मैं एक बूलियन क्रिएट करता हूँ, मान लो इज मेल, इज मेल में एक ही आंसर हो सकता है, या तो वो ट्रू हो सकता है ट्रू, या तो वो कैपिटल फॉल्स हो सकता है, दो ही वैल्यू ले सकता है ये, तो दोनों की याद रखना, इससे ज़्यादा कोई वैल्यू नहीं ले सकता, ठीक है। ये इंटीजर, इंटीजर लिटरल हो गया, ये बूलियन लिटरल हो गया। आप चाहो तो name is equal to this करोगे तो ये स्ट्रिंग हो गया, ये स्ट्रिंग लिटरल हो गया, राइट। ऐसे बहुत सारे लिटरल्स हो सकते हैं। अगर मैं चाहूँ सिर्फ करेक्टर सी, तो सिंगल करेक्टर, ये करेक्टर लिटरल्स भी आ जाते हैं। अगर फ्लोट का चाहते हो आप तो फ्लोट में अगर मान लो पाई की वैल्यू जैसे होती है थ्री पॉइंट फोर, ये क्या हो गया, ये हमारा हो गया फ्लोट टाइप का लिटरल, ठीक है। ये लिटरल मतलब बेसिकली ये वैल्यू, और ये होता है आइडेंटिफायर या फिर वेरिएबल नेम। तो variable name is equal to variable value, मतलब identifier equal to literal, this is what exactly it is. तो तरह तरह के लिटरल्स होते हैं, वो सारे यहाँ पे दिखा दिए। एस्केप सीक्वेंस की वैल्यू मैं आपको बता रहा था, यहाँ पे है।
टी मतलब होता है टैब, बी मतलब बैक स्पेस, न्यू मतलब न्यू लाइन, कैरेज रिटर्न और एफ और बहुत सारे ये बैक स्लैश वगैरह भी होते हैं, जिसको आप डायरेक्टली एक एक करके अगर यूज़ करना चाहो तो यूज़ करते हो। एफ ये सारे रेयरली यूज़ होते हैं, ओनली बी, ओनली एन जो है वो यूज़ होता है, बी भी यूज़ नहीं होता, टी यूज़ होता है, ठीक है। इसमें अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एस्काई करेक्टर्स की भी। तो एक्सकाई करेक्टर्स भी हो सकते हैं, ऑक्टल वैल्यू भी होती है, Python ऑक्टल वैल्यू भी सपोर्ट करता है, राइट। हम जो है डेसिमल वैल्यूज यूज़ करते हैं, राइट, जो कि टेन के बेस पे होते हैं। हम अगर आप चाहो तो ऑक्टल वैल्यूज भी हो सकते हैं और एस्काई स्टैंडर्ड भी हो सकते हैं। अब ये कहाँ यूज होते हैं, ये मशीन लर्निंग में यूज होते हैं। ऑटोमेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना कोई इनका, आ, इनका कोई सेंस नहीं बनाता। अगर आप चाहते हो तो यहाँ पे डेसिमल टू ऑक्टल कन्वर्ट भी कर सकते हो। मतलब अगर मान लो मेरे पास दस नंबर है, उसका ऑक्टल कन्वर्जन ट्वेल्व होता है, ठीक है। और ये कैसे कन्वर्ट हुआ इन्होंने यहाँ पे बताया भी है कि डिवाइड कर दो आठ से, ऑक्टल मतलब आठ, आठ से डिवाइड करोगे ये ये रिमाइंडर आएगा, ये ये रिमाइंडर आएगा, तो वन टू, तो उसके बेस पे ट्वेल्व बन गया यहाँ पे आंसर। ये आपको समझा भी रहा है कैसे। सिमिलरली ऑक्टल के अलावा हेक्साडेसिमल भी होता है, आप हेक्साडेसिमल में भी कन्वर्ट कर सकते हो। हेक्साडेसिमल में ए कन्वर्ट होता है, ए इसको असाइन किया जाता है वैल्यू, बाइनरी वैल्यू इसकी ये होती है। तो ये कहाँ आते हैं, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग में आते हैं यूज़। अगर आपको डेसिमल टू डिफरेंट कन्वर्जन करना है, बाइनरी में, डेसिमल में, टेक्स्ट में, राइट, तो आप वो वाली वैल्यूज़ भी स्टोर कर सकते हो Python में। ये सारे मैंने एग्जांपल यूनिकोड करेक्टर्स के साथ सारे लिख दिए हैं, अगर आपको फ्यूचर में कभी जरूरत हो तो यूज़ कर सकते हो। स्लैश डी ऑक्टल के लिए यूज़ होता है, ये मैंने सारे एग्जाम्पल यहाँ लिख रखे हैं। जरूरी नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आपको अच्छे से समझ में आ जाएँगे कि अगर मैं ए यूज़ कर रहा हूँ, अगर मैं जीरो बी यूज़ कर रहा हूँ तो बाइनरी नंबर होता है Python के अंदर। अगर मैं वन जीरो जीरो कर रहा हूँ तो ये डेसिमल नंबर में आएगा। जीरो ओ यूज़ करोगे तो ऑक्टल में आएगा, जीरो एक्स यूज़ करोगे तो हेक्साडेसिमल में आएगा। अगर ये पॉइंट में यूज़ करोगे तो फ्लो, फ्लोटिंग पॉइंट बन जाएगा। कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसे दिखते हैं, ठीक है, और ये स्ट्रिंग लिटरल्स ऐसे दिखते हैं, ये मल्टी लाइन है अगर आप चाहो तो, ठीक है। यूनिकोड करेक्टर्स you से दिखते हैं। सारे मैंने एग्जाम्पल, सारे एग्जाम्पल दे दिए मैंने। बुलियन लिटरल्स ऐसे दिखते हैं ट्रू और फॉल्स में, ठीक है। स्पेशल करेक्टर्स नन भी मैंने लिखा हुआ है प्रॉपरली, और इसको इग्नोर करना है, ये फंक्शन है, मैं आपको अगली उसमें दिखाऊंगा क्या होता है। और लिटरल्स, ये हमारी हो गई लिस्ट, ये हमारे ट्यूपल्स हो गए। ट्यूपल भी लिस्ट जैसे ही होते हैं, इसमें भी अनऑर्डर्ड ही होता है, ये भी लिस्ट जैसे ही होते हैं। ट्यूपल अगर आप देखोगे तो इस ब्रैकेट्स में है, इस ब्रैकेट्स में, राइट। ट्यूपल भी लिस्ट ही होते हैं, ऑलमोस्ट लिस्ट जैसे दिखते हैं ये। ये सेट हो गया हमारे पास, ये हमारी डिक्शनरी की वैल्यू पेयर होगा। डिक्शनरी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ट्यूपल और डिक्शनरी मैं अच्छे से डिस्कस करूंगा लेटर पार्ट इन दिस के, ठीक है। बाकी मैंने क्वेश्चन आंसर्स लिख दिए हैं, अगर आप चाहो तो ये इंटरव्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप जरूर इसको पढ़ना, मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा। अब बात कर लेते हैं ऑपरेटर्स की, क्योंकि हमें ऑपरेटर्स करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंटरव्यू क्वेश्चंस तो हम पढ़ते रहेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। ऑपरेटर्स आपने ऑलरेडी देख रखे हैं बहुत सारे, जो कि हमने यूज भी करे हैं। अगर मैं बात करूं ऑपरेटर्स की, तो सिंपल ऑपरेटर्स आपने ऑलरेडी देखे हैं। तो अगर मैं यहाँ पे लैब नंबर नाइन कौन सी चल रही है? नाइनटीन ट्वेंटी तो लैब नंबर जीरो ट्वेंटी की बात कर लेते हैं। ऑपरेटर्स आपने ऑलरेडी देखे, अगर मैं A is equal to ten लेता हूँ और B is equal to twenty three लेता हूँ राइट और मैं प्रिंट करता हूँ ए प्लस बी तो ये कौन सा ऑपरेटर है? ये है सम ऑपरेटर आपने देखा है राइट ये भी एक ऑपरेटर है इनटू भी एक ऑपरेटर है राइट अगर मैं देखूँ डिवीजन भी एक ऑपरेटर है राइट ये सारे ऑपरेटर्स ही हैं, ये है सारे अर्थमेटिक ऑपरेटर्स आप माइनस में भी ले सकते हो वैल्यू अगर अगर मैं यहाँ पे चाहता हूँ माइनस तो ये माइनस भी एक ऑपरेटर ही है यहाँ पे। ये असाइनमेंट ऑपरेटर है। अगर हम वैल्यू स्टोर करते हैं जब हम ए के अंदर अगर मैं वैल्यू डालूँ तो ये भी एक असाइनमेंट ऑपरेटर है। ये सारे ऑपरेटर ही हैं। अगर आप देखोगे तो मैं आपको यहाँ पे अच्छे से समझाता हूँ। देखो n is equal to this minus ये माइनस में ही प्रिंट करेगा। फ्लैग इज इक्वल टू ये असाइनमेंट ऑपरेटर है। ये उसको कहते हैं यूनरी प्लस प्लस ऑपरेटर का कोई मतलब नहीं होता क्योंकि बाय डिफॉल्ट प्लस को इग्नोर कर दिया जाता है। ठीक है यूनरी माइनस माइनस ऐसे दिखता है। लॉजिकल नोट नोट ऑपरेटर भी होता है Python के अंदर, उस पर नोट ऑपरेटर सिर्फ और सिर्फ काम करता है बुलियन के ऊपर। मतलब कि अगर मैं यहाँ से प्रिंट, यहाँ से मैं अगर, अगर आपको दिखाऊं, अगर एक बुलियन है, ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ए अगर ट्रू है और उसका नोट ऑफ ए क्या हुआ, रिवर्स, मतलब फॉल्स। देखो ट्रू, राइट। तो ये चीज़ को यहाँ पे समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिट वाइज नोट, ये हमारी मशीन लर्निंग और उसमें काम आता है जरूरी। अगर आप कन्वर्ट करना चाहते हो बिट वाइज में, तो ये बिट वाइज में बेसिकली कन्वर्ट करता है। कैसे कन्वर्ट कर रहा है मैंने यहाँ पे समझा रखा है। इज नॉट और इज भी होते हैं। इज नॉट और इज बेसिकली ये है कि हम ये चेक कर रहे हैं कि ए इज इक्वल टू पाँच बी है और बी इज इक्वल टू, क्या दोनों इक्वल है, क्या दोनों इक्वल है, क्या दोनों सेम जगह पे है? आंसर इज ट्रू, बिल्कुल सेम है दोनों। तो इज ऑपरेटर भी चेक होता है। इज ऑपरेटर बेसिकली चेक करता है if the two variables are located on the same part of memory, क्योंकि Python अगर सेम वैल्यू होगी तो वो उनको सेम मेमोरी में ही स्टोर करेगा, ये आपको पता होना चाहिए, राइट। तो वही चीज़ का यहाँ पे आंसर आ गया। लिस्ट के केस में दोनों डिफरेंट जगह होते हैं, याद रखना। अगर आप नॉर्मल वेरिएबल्स लोगे तो वेरिएबल्स एक ही जगह स्टोर होते हैं, लेकिन अगर दो दिख, सेम दिखने वाली लिस्ट भी है, देखो ये दोनों लिस्ट सेम दिखती हैं लेकिन ये अलग अलग जगह पड़ी होंगी, एक लिस्ट इधर पड़ी होगी, एक लिस्ट इधर पड़ी होगी Python मेमोरी के अंदर। प्लीज रिमेंबर, याद रखना ये चीज कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यहाँ से, ठीक है। और रिमेंबर कि इस जो इस और डबल इक्वल दोनों डिफरेंट होते हैं। इस जो है वो इस सिर्फ आइडेंटिटी को चेक करता है कि कहाँ पे स्टोर्ड है, और इक्वल चेक करता है इक्वालिटी को, कंटेंट क्या है उसके बेस पे, ठीक है। बाकी ऑपरेटर्स आपने देखे हैं, प्लस माइनस, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और मॉडुलस, सारे ऑपरेटर्स का मैंने एग्जांपल भी यहाँ पे दे रखा है। अगर आप जाओ, ये हमारे आगे relationship operators also, right, logical भी, लॉजिकल ऑपरेटर्स भी आगे जिनके लॉजिक गेट्स होते हैं, मतलब A plus B, A and operator, XOR, not gate, सारे गेट मैकेनिज्म जितने भी हमारे होते हैं। अगर आपको गेट्स वगैरह नहीं पता है तो गेट्स के बारे में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंदर सिखाया जाता है बाय द वे ये। पर सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ तो एंड, एंड गेट क्या होता है? एंड गेट बेसिकली मतलब होता है अगर दोनों ट्रू होंगे तभी आउटपुट ट्रू आएगा, और और में क्या होता है अगर दोनों फॉल्स होंगे तभी फॉल्स आएगा, बाकी सब में ट्रू आएगा और इस सब में बाकी सब में फॉल्स आएगा। तो इसका क्या मतलब है, देखो समझने की कोशिश करते हैं एक बार। सिंपल सा लॉजिकल ऑपरेटर समझते हैं। इस एग्जाम्पल से सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा जो मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है यहाँ से।
आते हैं कोड पे, ठीक है। लैब नंबर ट्वेंटी की बात हो रही है यहाँ पे, लैब नंबर बात दोबारा से बनाते हैं, लैब नंबर ज़ीरो टू वन, ठीक है। अब देखो ए ट्रू है, ये फॉल्स है। अगर एंड ऑपरेटर होगा तो ट्रू और फॉल्स का रिजल्ट क्या आता है? ट्रू और फॉल्स का रिजल्ट हमेशा फॉल्स आएगा एंड ऑपरेटर में। पर इन दोनों का क्या आएगा? आप रिवर्सली अगर ट्राई करके बताओ तो ट्रू आएगा। ये हमने कैसे देखा? ये हमने इसी, इसी से देखा, क्योंकि अगर दोनों जीरो मतलब है फॉल्स, दोनों फॉल्स है तभी फॉल्स है, दोनों ट्रू है तभी ट्रू है, बाकी सब में फॉल्स है, दोनों, दोनों फॉल्स है तभी ट्रू है, तभी यहाँ वाले पे फॉल्स है। तो ये सारे गेट्स हैं, इनके एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे। टर्नरी ऑपरेटर भी होता है Python में, पर वो यूज़ करते हैं हम ऐसे if condition के साथ। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल है, ये बहुत ही सिंपल है, इसमें कुछ ज़्यादा लॉजिक नहीं है। इसमें सिंपल है कि हमारे पास एक्स ट्वेंटी और वाई ट्वेंटी है, तो हम ये कंडीशन डाल सकते हैं कि ए प्रिंट करो, यहाँ से हम डायरेक्टली डाल सकते हैं कंडीशंस अगर हम चाहें कि if x is, यहाँ से समझने की कोशिश करो, अगर if x is greater than Y तो एक्स को ग्रेटर प्रिंट करो, अगर एल्स वाई को प्रिंट करो। तो अगर आप इसको रन करोगे तो इस केस में क्या आंसर आएगा, वाई ग्रेटर देन है क्योंकि वो ट्वेंटी में। अगर मैं इसको बढ़ा देता हूँ तो आपका रिवर्स प्रिंट हो जाएगा, देखो एक्स is greater than. तो बेसिकली कंडीशन कैसे शुरू होती है इसको पढ़ने की कोशिश करो, कोशिश यहां से करना। If x is equal to if, अगर ये है तो ये, वरना ये, ऐसे इसको रिवर्स थोड़ा अजीब सा पढ़ना होता है, पर थोड़ा सा आपको I hope आपको समझ में आ गया होगा यहाँ से, ठीक है। बाकी ऑपरेटर्स जैसे कि कंकेटेनेशन ऑपरेटर स्ट्रिंग के अंदर दोनों को प्लस कर देगा, हेलो वर्ल्ड, ये आपने सिंपल सा पढ़ा भी होगा। अगर आप डायरेक्टली दो स्ट्रिंग्स को प्लस ऑपरेटर यूज करोगे तो वो क्या करेगा, उनको कंकेटिनेशन कर देगा, उनको दोनों को जोड़ देगा यहाँ से, ठीक है। यहाँ से अगर आप चाहो तो नंबर को भी जोड़ सकते हो, हेलो प्लस this, right. लेकिन Python के अंदर एक प्रॉब्लम है, Python के अंदर प्रॉब्लम ये है कि आप स्ट्रिंग और इंटीजर को दोनों को एक साथ नहीं जोड़ सकते। अगर मैं देखो, अगर मैं हेलो को और सेवन को जोड़ने की कोशिश करूंगा तो वो मुझे एरर दे देगा, मुझे इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा स्ट्रिंग में। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। तो स्ट्रिंग एस टी आर एक फंक्शन है, इस फंक्शन के थ्रू पास करना पड़ेगा, तभी ये मुझे अलाउ करेगा इसमें ये करना। और अगर आप आउटपुट भी देखना चाहते हो तो ये आउटपुट है, हेलो सेवन करके आ गया, ठीक है, प्रॉपर। अब यहाँ से ऑफकोर्स प्लस ऑपरेटर आप ऐसे भी यूज कर सकते हो, तो ये इस इनको इन ऑपरेटर्स को भी कहा जाता है, ये वाले ऑपरेटर भी इक्वल कर सकते हो, प्लस इक्वल प्लस माइनस वाले सारे इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स Python सपोर्ट नहीं करता है, हम डायरेक्टली प्लस वन और माइनस वन करते हैं। तो इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, प्री इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट नाम का कोई फंक्शन नहीं है, वो जावा में होता है, यहाँ अलाउड नहीं है कुछ भी ऐसा, ठीक है। ये बाकी हो गए रिलेशन ऑपरेटर, ये तो आपको पता होगा सिंपल सा। अगर x दस है y great है तो कौन सा ग्रेटर है, तो ट्रू हो गया। दस ग्रेटर देन थ्री है, यस, इसको ग्रेटर देन कहते हैं, इसको लेस देन कहते हैं, इसे इक्वल टू कहते हैं, इसे नॉट, नॉट इक्वल टू कहते हैं, ग्रेटर देन इक्वल टू कहते हैं, नॉट इक्वल टू कहते हैं। ये लॉजिकल और ऑपरेटर्स हो गए जो मैंने बताया। ये बिटवाइज ऑपरेटर हो गए। बिटवाइज ऑपरेटर आप रेयरली यूज करोगे इन एपीआई ऑटोमेशन वेब ऑटोमेशन, तो इनको सीखने की इतनी जरूरत भी नहीं है। ये सारे ऑपरेटर्स के मैंने सारे एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं। अगर ए ये है, बी है और एंड करोगे तो क्या आएगा, अगर और है तो क्या आएगा, नोट ऑपरेटर में क्या आएगा, जोर में क्या आएगा, राइट शिफ्ट और लेफ्ट शिफ्ट ऑटोमेशन में ज़रूरत नहीं होते, पर मैंने एग्जाम्पल के तौर में दे दिया। अब आपको क्या करना है, ये डिफरेंस जरूर पढ़ना है। अब आपका होमवर्क क्या है, होमवर्क क्या है कि सिंगल इक्वल और डबल इक्वल में क्या डिफरेंस होता है, ये ऑपरे-, इसका इस डबल डबल स्टार का क्या मतलब होता है, ये कहाँ यूज़ होता है, और इस ऑपरेटर का यूज़ क्या है। बेसिकली बिट वाइज हैं ये दोनों, बिट वाइज के एग्जाम्पल्स हैं, वो दोनों बता दिए। कुछ मैंने प्रोग्राम लिखे हैं, कुछ मैंने प्रोग्राम लिखे हैं कि आप इसको जरूर करना। Write a program to calculate the area of a circle, आपको सर्कल का एरिया निकालना है। तो ये सिंपल सा प्रोग्राम मैं अभी करके दिखा देता हूँ, अगर आप चाहते हो तो एक छोटा सा प्रोग्राम, क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है हमें सीखना, क्योंकि हमने इतनी सारी चीज़ें सीखी हैं, राइट। तो फटाफट इसको एक बार कर लेते हैं कि हम एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसके अंदर हम एरिया ऑफ ए सर्कल निकालेंगे, ठीक है। तो लैब नंबर ले लेते हैं, लैब नंबर होगी हमारी 22, राइट, लैब नंबर 22 हो गई। सिंपल सा, सिंपल सा फंक्शन। सबसे पहले हम ले लेते हैं यूजर से इनपुट। यूजर से इनपुट मांगते हैं रेडियस का, तो हमें रेडियस देगा यूजर। यूजर से हम इनपुट लेंगे इंटीजर में और हम फंक्शन यूज़ करेंगे इनपुट। ये इनपुट का फंक्शन मैंने आपको लास्ट टाइम भी समझाया था, जिसके अंदर एंटर द रेडियस, वो रेडियस एंटर करेगा, ठीक है। इसके बाद हमारे को मिलेगा, इसके बाद हमें मिलेगा एरिया। तो एरिया क्या होता है, पाई। पाई की वैल्यू होती है 3.14 इंटू, इंटू रेडियस इंटू रेडियस, यही वैल्यू होती है दोनों की, राइट। पाई आर स्क्वायर है, पर वहां पे आर स्क्वायर है, तो हमें आर स्क्वायर के लिए क्या करना होता है, डबल स्टार यूज करना होता है, याद रखना डबल स्टार यूज करना होता है पा-, पावर करने के लिए, ठीक है। तो आर स्क्वायर के लिए पावर यूज़ कर सकते हो। वैसे मै-, मैथ डॉट पावर और पावर फंक्शन डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हो, पर ये एक सही तरीका है जिसके अंदर और आप प्रिंट कर सकते हो इन दी एंड एरिया। बहुत ही सिंपल प्रोग्राम, 3 लाइनों में प्रोग्राम भी खत्म हो गया हमारा। Python इतनी ईजी है गाइस, मैं आपको ये समझाना चाहता था, इतनी ईजी Python है, मुझे तो समझ नहीं आता। अगर आप देखोगे तो थ-, 314 हमारा एरिया भी आ गया। इतना, इससे आसान तरीका क्या हो सकता है, सिंपल 3 लाइनों में प्रोग्राम भी खत्म हो गया। और आप चाहते हो तो मतलब ये तो और भी आसानी से ख़त्म कर सकते हो, ये, ये भी करने की जरूरत नहीं है, यहीं ख़त्म हो जाएगा ये प्रोग्राम 2 लाइनों में अगर चाहो तो। तब भी एंटर रेडियस 10, यही आंसर दे देगा आपको, वो भी लिखने की, वो एरिया वेरिएबल लिखने की भी जरूरत नहीं है। <laughs> तो और भी, और भी छोटा है ये, अगर आप चाहो तो ये भी हटा दो यहाँ से, सीधा रेडियस में भी इनपुट में मांग लो इसको, थोड़े से ब्रैकेट्स अच्छे से बैलेंस कर देना। सेम प्रोग्राम देखो, एक ही लाइन में प्रोग्राम भी हो जाता है। थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, थोड़ा सा फिक्स कर लेना, फिक्स हो जाता है। पर ये जनरली अगर आप चाहो तो एक लाइन में भी कन्वर्ट कर सकते हो। मैंने एक लाइन में कन्वर्ट नहीं कर रहा हूँ अभी, हम 2 लाइनों में ही रहने देते हैं, 2 लाइनों में इनफ है, ठीक है। बाकी वो प्रोग्राम जरूर ट्राई करना, देख 2 नंबर लेके दोनों में चेक वेरीफाई करो कौन सा ग्रेटर है, मैक्सिमम नंबर चेक करो, script calculate the area of a square और क्यूब भी जरूर ट्राई करना, राइट। इसके बाद हम नेक्स्ट डे बात करेंगे डे 4 के अंदर condition and loop. I hope operators आपको अच्छे से समझ में आएगा। मिलता हूँ वीडियो के अंदर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाना। और यस आई एम इन, और 100 लाइक का टारगेट है, 100 कमेंट्स, सारे लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे। और Python automation batch guys start होने वाला है, तो जरूर चेकआउट द डिस्क्रिप्शन में लिंक। मिलता हूँ अगली वीडियो में। अगर आप और एनहेंस करना चाहते हो, 3 महीने में सब मेरे साथ सीखना चाहते हो वेब ऑटोमेशन और एपीआई ऑटोमेशन भी, और ऑटोमेशन टेस्टर बनना चाहते हो, तो वो भी चीज़ आपको मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर मिलता हूँ। Thanks for watching, bye bye.